हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को लगातार चल रही खांसी को तुरंत ठीक करने का एक बहुत ही बढ़िया और 100 परसेंट असरदार घरेलू उपाय बताऊंगी। इसे बनाने में कोई आपको मेहनत नहीं लगेगी, ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा, बहुत ही छोटा उपाय है दोस्तों। इसे आप कभी भी बनाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे आप बच्चों को भी दे सकते हैं और इसे बड़े भी ले सकते हैं। इसे बनाने के लिए दोस्तों आपको लेना होगा अदरक। अदरक को अच्छी तरीके से आप छील लें और पानी से इसे धोकर साफ़ कर लें। उसके बाद इस तरीके से गोल गोल स्लाइसेज में इसे आपको काट लेना है। इसके बाद आपको तवे को गैस पर चढ़ा देना है। गैस को ऑन करके फिर आपको इस अदरक के स्लाइसेस को हल्का सा तवे पर सेकना है। इसे ज़्यादा आपको पकाना नहीं है, बस हल्का सा इसे गर्म करना है। दोनों तरफ से अलट पलट के इसे हल्का सा आपको सेक लेना है। इस तरीके से आप पहले इसे फैला लीजिए एक एक स्लाइसेस को, फिर इसे अलट पलट के आपको सेक लेना है दोनों तरफ से। फिर आपको क्या करना है, गैस का फ्लेम बंद कर देना है। जब ये हल्का सा गर्म हो जाए, सीख जाए, अदरक को इसी तरीके से आप तवे पर छोड़ दें। अब दूसरी तरफ आपको एक छोटा सा तैयारी करना है। उसके लिए आपको एक चम्मच शहद लेना है। अगर आप अदरक का टुकड़ा ज़्यादा लिए हैं तो शहद का मात्रा थोड़ा सा आप ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। अब दूसरा चीज़ आपको इसमें काला नमक लेना है। काला नमक भी आपको स्वाद के अनुसार ही लेना है, तो आप स्वाद के अनुसार नमक ले लें। लगभग चुटकी भर यहाँ पर नमक मैं लेती हूँ। अब तीसरा जो इंग्रेडिएंट्स आपको लेना है दोस्तों वो है काली मिर्च। आपको आठ से दस काली मिर्च का पाउडर लेना है इसमें। तो मैं यहाँ पर काली मिर्च को डाल लेती हूँ। अब इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरीके से आपको मिक्स करना है। ये घरेलू उपाय बहुत ही असरदार होता है दोस्तों, एक बार इसे आप ट्राई ज़रूर करिएगा। जो लगातार खांसी चलती रहती है उसको आराम दिलाने के लिए ये उपाय बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो जब ये मिक्स हो जाएगा तीनों चीज़ आपस में, तब इसमें आपको सेकी हुई अदरक का टुकड़ा जो है उसे डाल देना है इसमें। अब इस अदरक को टुकड़े को भी इसमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। इस नुस्खे को बनाकर दोस्तों आप दो से तीन दिन इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे खाने के डाइनिंग टेबल पर आप रख सकते हैं। जब भी आपको लगे कि खांसी आने वाली है इसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से अदरक को आपको मिक्स कर लेना है ताकि अदरक के टुकड़ा पर ये मसाले का कोटिंग हो जाए। अब ये नुस्खा एकदम तैयार है दोस्तों आपको लेने के लिए। आपको जब भी ऐसा लगे कि खांसी आने वाला है या आप लगातार खांस रहे हैं, उस समय आपको क्या करना है, एक अदरक का टुकड़ा लेकर आपको मुंह में जिस तरीके से चॉकलेट को चूसते हैं उस तरीके से आप इसे मुंह में रखकर चूसते रहिए। फिर आपका खांसी कहाँ गया दोस्तों आपको पता ही नहीं चलेगा। ये बहुत ही असरदार नुस्खा है, इसे एक बार आप ज़रूर अपनाइएगा।
और इसे बच्चे भी आसानी से ले सकते हैं मुंह में, उनको तीखा नहीं लगेगा, ये थोड़ा चटपटा हो जाता है, इसकी वजह से इसे बच्चे भी ले सकते हैं। तो इसे एक बार आप बना कर रख लें, कहीं भी आप रख दीजिए, घर में डाइनिंग टेबल पर रख दीजिए। घर में जिनको भी खांसी की परेशानी है, जब भी उनको इच्छा हो एक टुकड़ा लेकर मुंह में रख सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा इससे फ़ायदा मिलता है खांसी में। उम्मीद है ये घरेलू नुस्खा आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दीजिएगा ताकि अधिक से अधिक लोगों को इसकी जानकारी मिल सके। और इसी तरीके की नई नई जानकारी के लिए, नई नई डिलीशियस रेसिपी के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा bell icon के साथ। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।